अगले महीने दिल्ली में G20 समिट होनी है अमेरिका के रास्टरपती जौबेडन समेट दुन्या के पई दिगज नेता दिल्ली में जुटेंगे ऐसे में 8 से 10 सितमबर तक सभी प्राइबिट और दिल्ली सरकार के कार्याले बंद रहेंगे नई दिल्ली के बजार समेट बैंक और वारेजिक प्रतिस्थान भी बंद रहेंगे मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल ने G20 सिखर सम्मेलन के मद्दे नजर तीन दिन का सार्विजनिक अवकाश घोशित करने के प्रस्ताव को मनजूरी दे दी है इसको लेकर बता दें कि शहर के सभी स्कूल और कॉलेज के साथ ही दिल्ली सरकार और MCD के कार्याले भी तीन दिन के दोरान बंद रहेंगे वैसे सम्मिट का आयोजन 9 से 10 सितंबर को होना है लेकिन सदस्य देशों के रास्टपती, प्रधानमंत्री, विदेश मंत्री और अन्य विदेशी महमानों का दिल्ली में आना 8 सितंबर से ही शुरू हो जाएगा इसे देखते हुए दिल्ली सरकार ने 8 सितंबर से ही छुटी घोशित करने का निर्न लिया है जबकि इससे एक दिन पहले 7 सितंबर को जनमास्टमी के दिन भी अफकाश रहेगा ऐसे में 7 से 10 सितंबर तक एक तरह से दिल्ली में छुटी रहेगी इसे लेकर पुलिस और अन्य सुरक्षा कर्मियों ने तयारी शुरू कर दी है दिल्ली के स्पेशल सीपी ऐसेस यादों ने बताया कि ये पाबंदियां 7-8 सितंबर की रात से लगाई जाएगी दूसरा बड़ा प्रतिबंध वारेजिक वाहनों पर होगा विशेश रूप से भारेजिक वाहनों को दिल्ली की सीमाओं से प्रतिबंध किया जाएगा हाला कि किसी भी वाहन के लिए जो आविशक समान ले जा रहा है या आविशक सेवाओं में सामिल है हम उन्हें अनुमती देंगी एम्बुलेंस, शिकित्सा सेवाओं या उन लोगों की आवजाही पर कोई प्रतिबंध नहीं होगा जिने परिवहन के किसे भी माध्यम से शिकित्सा सहायता की आविशकता है यादव ने आगी कहा हमारे पास उन सभी उपयोग करताओं के लिए एक वर्चुल हेल्प डेस्क होगा जो प्रतिनीधियों, परियटकों की साथ-साथ दिल्ली के नागरी को और अन्य बाहरी लोगों के रूप में दिल्ली का दौरा करनाए है हम परिवहन सेवाओं सहीत विभिन सेवाओं के बारे में हर दम जानकारी प्रदान करते रहेंगे तर बेड़ आपो तर शयाओं सेवाओं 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 लोगों कर देगे फारती ज kilo करिजे कोमईरि कोसी फ्सकाली है कि प्रफी कोमारिटी znaव मैं एक एस प्रिक्साली है सैंपने हैं से रादी बाहिं कोझा और वे करेंद न जादी आपूदे पैस समी बाहिं पार कि खलें दे минут बाहिं अवेश शर्विके व्यु इए घ्लावा एंकि नाख़वा ख there is no restriction on the movement of ambulance or the medical services or the people who are needing the medical assistance coming by whatsoever mode of transport for that we are establishing a special ambulance assistance control room which will have a dedicated helpline the main summit venue is in new delhi so there will be restrictions in the nd mc area or we call the new delhi police district which will be a controlled zone in which the authorized vehicles or the identified vehicles or the identified visitors will be allowed. But in the controlled zone as well as the rest of Delhi, metro services will be allowed throughout. It means if you want to come to New Delhi and visit New Delhi at any place, you can come by metro. There will be no restrictions to come by metro for any individual.